इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक किज़े और दबाईए इस बेल आइकन को हमारे लेटेस वीडियो के अपडेट के लिए बिल्कुल फ्रे हलो फ्रेंड्स मैं हूआ अनिल सिंगानिया और आप देख रहा हैं मेरा इउट्व चाइनल कीजिस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि इस नेचेट लूक क्या होता है इसको कैसे उज करके हम प्रोग्राम बना सकते हैं यह बई स्टेप आपको बताऊंगा है कैसे आप इसका यूज कर सकते हैं बहुत यह असान है बिल्कुल भी डर नहीं को जरूरत नहीं कभी प्रोग्रामिंग को रटते हैं तो आप कुछ भी नहीं सीख सकते हैं तो चलिए सबसे पहले हम header file को include करते हैं stdio.h इसके बाद हम main function को start करेंगे इसके कलीब record को पैनल क्लोज करेंगे एक लूप बनाते हैं start करते हैं one से condition देते हैं तीन तक जाएगा और इसको increment कर देते हैं एक से तो टोटल यह look कितने बाद चलेगा तीन बार तो इसका output कितने आ जाएंगे तीन स्टार आएंगे तीनो किस में आएंगे horizontal में आएंगे क्योंकि हमने slice नहीं लगाया है तो चलिए इस step का हमने यहां पर output लिख दिया कि पहले step में output कितना आ गया कमेंट करके मैं लिख दे रहा हूं कि तीन स्टार आउटपुट आ गया है step में one में अब इसको हम क्या करते हैं इसके बाहर एक और लूप लगाते हैं उसको इन slice करते हैं one से उसका भी condition देते हैं तीन तक उसको भी increment करते हैं one से अब इसकी body के अंदर हम दूसरे वाले for loop को रख देते हैं अब यहां पर देखेगा pattern कुछ इस फरकार को हो गया दोस्तों कि जो j वाला for loop है वो i वाले for loop के body के अंदर आ गया तो इसको हम क्या बोलेंगे आउटर loop बोलेंगे इसको हम क्या बोलेंगे इनर लूप अब दोस्तों इसका output क्या होगा वो भी देख लिजिए इस इनर लूप का जो output है दोस्तों एक बार में कितना output दे रहा है यह 3 स्टार और इस लूप को यह outer वाला loop कितने बार चलाएगा तीन बार क्योंगी यह ती तीन बार चल रहा है और यह एक बार में तीन स्टार दे रहा है तो टोटल आउट्पूट कितना हो जाएगा दोस्तों एक बार में तीन दूसरे बार में तीन और तीसरे बार में भी तीन तो टोटल कितने स्टार प्रिंट हो जाएगे 9 स्टार तो आप यहां से काउंट कर स सकते हैं टोटल कितना स्टार आ गया नाइन इसका भी मैं स्टेप टू का आउट्पूट लिखी दे रहा हूँ यह सेकर्न स्टेप का आउट्पूट हो गया अब दोस्तों चाहते हैं कि जितने भी स्टार है उनके बीच में कुछ गैप आ जाए कुछ इस टाइप से तिसरा स्टेप हमारा क्या है दोस्तों हम चाहते हैं कि हर स्टार के बीच में क्या आ जाए एस्पेस आ जाए तो एस्पेस लाने के लिए हम सिंप्ली क्या करेंगे जहां पर हम प्रिंट कर रहे हैं वहां पर एक स्पेस दे देंगे अब चला कर देख लेते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर सब star के बीच में space आ गया है total कितने star print हो गया है 9 star और यह 9 star किसमें है एक line में अब इसी 9 star को हम चाहते हैं pattern में convert करना कुछ इस type से है एक रो में 3 दूसरे रो में 3 और तीसरे रो में 3 तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर star की संख्या से में यह 9 star है इस 9 star को हमको इसमें convert करना है तो इसके लिए concept है दोस्तों देखिएगा इसमें क्या है हर 3 star के बाद आप line change कर दिए तो कुछ इस फरकार का बन जाएगा देखिए जैसे first 3 star के बाद line change कर देंगे यह आ जाएगा दूसरे के बाद change करेंगे तो फिर यह आ जाएगा और तिसरे के बाद change कर देंगे तो फिर यह आ जाएगा मतलब हर 3 star print करने के बाद हमको line change करना है तो यहाँ code पर आ जाते हैं यह एक बार में कितना star print कर रहा है तीन जस्ट इसी for loop के नीचे आप क्या कर दिजिए line change कर दिजिए slash and apply कर दिजिएगा दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल भी confusion मत हुझेगा जो outer loop है उसी के अंदर print app को लिखना है लेकिन inner loop के बाहर लिखना है हमसा student confused होते हैं वो क्या करते हैं इसके बाहर लिख देते हैं ऐसा किजेगा तो output नहीं आएगा आप इसको चला के देख लेते हैं तो आप देख सकते हैं यह pattern बिल्कुल कैसा बन गया है 3 x 3 का matrix बन गया है दोस्तों इस चार लाइन के code को उज़ करके सारे square matrix आप print कर सकते हैं या कोई भी matrix इसको बोलते हैं हम concept के लिए इसको बोलते हैं row और इसको बोलते हैं column जिसे देखिए आपको 5 x 5 का print करना तो यहाँ पर भी 5 कर दिजिए और यहाँ पर भी 5 कर दिजिए तो यह रहा 5 x 5 का matrix आप पुछ भी print कर दिजिए 2 x 3 का करना यहाँ पर 2 कर दिजिए यहाँ पर 3 कर दिजिए 2 x 3 मतलब 2 row 3 column तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से 2 row 3 column प्रिंट हो चुके हैं तो है ना बहुत असान यह अब मैं आपको बता रहा हूं कि नंबर के साथ इस का यूज कैसे कर सकते हैं अभी तो यह क्या प्रिंट हो रहा है 3 x 3 का matrix प्रिंट हो रहा है अब समझे यह माल लीजिए इस star के जगे हम क्या का प्रिंट कर देते हैं यहाँ पर हमने कर दिया यह तो यह की वल्यू कpent चब्रन, चलल ना, प्रिंट तो जहां जहां स्प्रिंट हो रहा था वहां पर यह यह बार में क्या प्रिंट हो रहा 有點 फाल इस known तो यह outer loop कितने बार चलाएगा, तीन बार चलाएगा, तो output किया जाएगा, आप देख लिजिए, 123, 123, 123, 123, दोस्तों आप step by step ध्यान देते चलिए और practice कीजिएगा तो आपको हर एक चीश समझा जाएगी यहाँ पे, अब क्या कर दिया हमने यहाँ पे, अब जैसे समाल लिजिए आपको 1 से लेके 10 तक का tables प्रिंट करना, अब देखिए मैं क्या कर रहा हम यहाँ पे, वन से लेके 10 तक कर दिया, अब हम क्या प्रिंट होगा है यहाँ पे, 123,456,789,10, यendo inner loop है वो किसका table प्रिंट कर रहा है, 1 का table print कर रहा है, मैं एक बार और repeat कर रहा हूं दोस्तों, ये जो inner loop है, 1 का table print कर रहा है, और जे outer loop है, वो inner loop को कितने बार चलाएगा, 3 बार, तो total 1 का table कितने बार print हो जाएगा, 3 बार print हो जाएगा, आप देख सकते हैं दोस्तों, कितने बार print हो गया है, 3 बार print हो गया, अब यदि सूचिए यदि माल लिजी हम यहां पर 10 कर देते हैं तो कितने बार 1 का टेबल प्रिंट हो जाएगा आपका एंसर होना चाहिए 10 टाइमस एक का ही टेबल प्रिंट हो जाएगा देख लिजी यह क्या प्रिंट हो रहा है 10 बार क्या प्रिंट हो रहा है 1 का टेबल ही प्रि विफिल गर्ड ओडर में बहुत ही शिंपल है जोस्तों किसी भी नंबर का टेबल निकलने के लिए मैंने एक this trick बता है पिछले वीडियो में देख लिजेँगा आप लो किसी भी नंबर में वान का टेबल ऐसा टेबल होता जिसमें जिस नंबर सा आप multiply कर देजएगा तो उसी का table आ जाएगा तो simple क्या करना यहाँ पर j into i कर देजए अब हो गया क्या मैं यह बता रहा हूँ आपको i की value 1 आएगी तो यह 1 का table में किस से multiply होगा 1 से तो 1 का table निकल जाएगा पर देख लिजे इसका output तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ से horizontal में भी 1 से लिके 10 तक का table आपको दिख रहा है और vertical order में भी 1 से लिके 10 तक का table आपको दिख रहा है बस यह arrange size sequence में नहीं लग रहा है मैं उसको कर दे रहा हूँ बहुत simple है यहाँ पे आप क्या कर देजएग तो क्या आजाएगा दिखेगा बहुत ही अच्छा format में आपका 1 से लेके 10 तक का tables दिखेगा यह मैं आपको simple सा concept इसका बता दे रहा हूँ यह 3 क्या हो जाएगा output का weight है तो जो 1 digit था उसको भी 3 digit में consider करेगा और जो 3 digit है उसको भी 3 में और जो 2 है उसको भी 3 digit में convert कर देता है इसलिए इसका format इतना अच्छा दिखने लगता है अब मैं आपको बता रहा हूँ कि हो कैसे रहा है सबसे पहले क्या आएगा i की value यहाँ पर 1 आएगी यह loop क्या चलेगा 1 से लेके 10 तक चलेगा 1 से multiply हो जाएगा 1 का table प्रिंट हो जाएगा अब यहाँ पर i की value कितनी हो जाएगी जब आएगी i की value 2 तो 1 के table में 2 से multiply होगा तो उस समय दो की table निकल जाएगा इसी टाइप से यह 1 से लेके 10 तक टेबल और जेंटल ओडर में भी दिखेगा और 1 से लेके 10 तक टेबल यह वर्टिकल ओडर में भी दिखेगा दोस्तों यदि कोई भी ऐसा point है इसमें जो आपको नहीं समझ आ रहा है या कोई भी line of code आपको समझ नहीं आया तो please इस video के नीचे comment किजगा मैं जरूर उसको explain करूंगा आपके लिए और यदि यह video आपको पसंद दाया तो please अपने दोस्तों से भी share किजिएगा और कोई भी program यदि नहीं बनता इने श्टेट फॉर लूप से आप पूछ सकते हैं और इसके बाद जो हम video बनाएंगे उसमें पूरे pattern के program आपको दोस्तों बताएंगे कैसे pattern के program बना सकते हैं और दोस्तों मैं आपको बताता हूँ केवाल एक line के changes से दुनिया के सारे pattern मैं आपको बताऊंगे कैसे print कर सकते हैं याद रखिए केवाल एक line के changes सारे pattern A to Z pattern आप बना सकते हैं याद रखिए गए मेरी बात को और अगली वीडियो को दिखीगा उसमें मैं पूरा का पूरा concept आपको बताऊंगा और इस वीडियो में यदि कोई भी परसानी होती है नहीं स समझ आता तो प्लीज आप कमेंट कीजेगा मैं उसे जरूँ आपके लिए explain करूंगा thank you so much